हेलो गाइस, चलिए नजर डालते हैं आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियों पर। शुरू करते हैं फ्रंट पेज से। Pakistan bans UNSC designated outfits but Delhi not convinced. Financial Action Task Force के गंभीर दबाव में और कई देशों के कॉल्स आने के बाद और खास करके भारत के साथ तनाव बढ़ने के बाद सोमवार को पाकिस्तानी सरकार ने लश्कर-ए-तैयबा की ऑफशूट्स जमातुद दावा और फलाही इंसानियत फाउंडेशन को बैन करने का ऑर्डर आदेश पास किया है। हालांकि नई दिल्ली के सरकारी सूत्र इस कदम पर संदेह कर रहे हैं, क्योंकि पहले भी पाकिस्तान ऐसे अटेम्प्ट्स कर चुका है जिसमें उन्होंने ऐसे समूहों पर बैन लगाया था और कुछ समय बाद ये बैन हटा भी दिया था। जैसे कि फरवरी 2018 में इस्लामाबाद ने ऐसा ही एक ऑर्डर पास किया था प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के जरिए, लेकिन छह महीने बाद ये लैप्स हो गया था। उन्नीस सौ छियासी सतासी में मरकजुल दावा इरशाद एमडीआई अस्तित्व में आया था, जब जकलुर रहमान लखवी का अहले हदीस मिलिटेंट ग्रुप जमातुद दावा के साथ मर्ज हो गया था, जो कि हफीज सईद और जफर इकबाल द्वारा स्थापित किया गया था। उसके बाद उन्नीस सौ उनासी नब्बे में हफीज सईद ने लश्कर तैयबा को सेटअप किया, जो कि एमडीआई की आर्म्ड विंग के रूप में सेट किया गया था। उसके बाद दिसंबर 2001 में यूएस ने लश्कर तैयबा को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर दिया था। और अब फरवरी 2019 में पाकिस्तान ने जेयूडी जमातुद दावा और उसकी चैरिटी विंग को विंग के ऊपर बैन अनाउंस किया है। Next is we hit target in Balakot, didn't count casualties, says IAF chief. सोमवार को भारतीय एयरफोर्स के chief air chief marshal B S Dhanoa ने एयरफोर्स स्टेशन सुलूर पे मीडिया को ये बताया कि हम ह्यूमन कैजुअलिटीज, मानव हताहत को नहीं गिनते हैं, बल्कि ये गिनते हैं कि हमने क्या-क्या टारगेट्स को हिट किया है या नहीं किया है। उनकी ये प्रतिक्रिया तब आई जब पिछले हफ्ते हुए बालाकोट एयर स्ट्राइक में हताहतों की कैजुअलिटीज की संख्या को लेकर उनसे सवाल जवाब किए गए। इस पर उन्होंने कहा कि कैजुअलिटीज पर बयान सरकार देगी, गवर्नमेंट देगी। इंडियन एयरफोर्स इस स्थिति में बिल्कुल नहीं है कि वो स्पष्ट कर सके कि वहां कितने लोग थे। Next is hold simultaneous Lok Sabha assembly polls, Jammu and Kashmir parties urge election commission. सोमवार को जम्मू और कश्मीर की कई political parties election commission of India की एक टीम से मिली, जो कि इस राज्य में एक दो दिवसीय विजिट के लिए है, और साइमल्टेनियस समकालिक असेंबली और पार्लियामेंट्री इलेक्शन पर जोर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ये टीम, जिसमें chief election commissioner Sunil Arora और दूसरे इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा और अशोक लवासा भी शामिल है, इन्होंने सीनियर पुलिस और एडमिनिस्ट्रेटिव अधिकारियों से चर्चाएं की ताकि राज्य की स्थिति के बारे में फर्स्ट हैंड जानकारी मिल सके।
एनसी के जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर ने इलेक्शन कमीशन की टीम को यह कहा कि कश्मीर की स्थिति अभी बहुत नाजुक है और अब एक इलेक्टेड सरकार ही सामान्यता फिर से ला सकती है। Next is Manipur considering ST status for Meiteis. सोमवार को मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने असेंबली से ये कहा कि बीजेपी के नेतृत्व में गठबंधन सरकार मेतेइस, जो कि एक नॉन ट्राइबल इंडिजीनियस कम्युनिटी है, इसे शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट में समावित करने की मांग के ऊपर सकारात्मक विचार करेंगी। आपको बता दें कि मेतेइस एक नॉन ट्राइबल इंडिजीनियस कम्युनिटी यानी गैर आदिवासी स्वदेशी समुदाय है। कांग्रेस के के मेघचंद्र द्वारा चलाए गए कॉलिंग अटेंशन मोशन के जवाब में मिस्टर सिंह ने यह कहा कि इस मांग पर कुछ मुद्दे हैं और सरकार सिर्फ थोड़ा वक्त चाहती है कि वो इन मुद्दों पर बारीकी से चर्चा कर सके। Next is crop burning raises risk of respiratory illness threefold, says IFPRI study. International Food Policy Research Institute IFPRI के एक अध्ययन के अनुसार बर्निंग ऑफ एग्रीकल्चरल रेजिड्यू, कृषि अवशेष को जलाना, जो कि उत्तरी भारत के विंटर पोल्यूशन में एक बहुत बड़ा योगदान करता है, उन लोगों में रेस्पिरेटरी इलनेस, सांस की बीमारी के खतरे को तीन गुना बढ़ा देता है जो कि इसे एक्सपीरियंस करते हैं। ये जांच परिणाम हरियाणा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के दो लाख पचास हजार लोगों के हेल्थ रिकॉर्ड्स के अध्ययन पर आधारित है। रिसर्चर्स ने ये कहा है कि इस अध्ययन के द्वारा उन्होंने ये पाया कि उत्तरी भारत में ऐसे क्षेत्र में रहना जहां पे क्रॉप बर्निंग, कृषि अवशेष को जलाना प्रैक्टिस किया जाता है, एक लीडिंग रिस्क फैक्टर है रेस्पिरेटरी डिजीज के लिए, सांस की बीमारियों के लिए। लैंसेट की एक स्टडी के मुताबिक 2017 में भारत में कुल मौतों में से 12.5% मौतें एयर पोल्यूशन द्वारा हुई हैं। Next is India to tie up with four nations to save rhinos. Bharat, Bhutan, Nepal, Indonesia और मलेशिया के साथ कोलैबोरेट करेगा, सहयोग करेगा ताकि एशियन राइनोज की तीन प्रजातियां, जिसमें भारतीय सब कॉन्टिनेंट का ग्रेटर वन हॉर्न राइनोसोरस भी शामिल है, उनकी आबादी को बढ़ाया जा सके। हाल ही में आयोजित किए गए second Asian rhino range countries की मीटिंग में इन पांच राइनो रेंज राष्ट्रों ने राइनोसोरस की इन प्रजातियों को संरक्षण और रक्षा प्रदान करने के लिए the New Delhi Declaration on Asian Rhinos 2019 को साइन किया। इस मीटिंग के दौरान यूनियन एनवायरमेंटल मिनिस्टर हर्षवर्धन ने राइनो कंजर्वेशन, राइनो संरक्षण की तरफ भारत की प्रतिबद्धता को फर्म किया, उसकी पुष्टि की।
Next is will work to ease tension says China. सोमवार को चाइना ने ये बात फिर से दोहराई कि भारत और पाकिस्तान के बीच में टेंशन को कम करने के लिए वे अपने ही तरीके से रचनात्मक भूमिका निभाते रहेंगे। चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री ने रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्जी लावरोव की इस वकालत को भी समर्थन दिया है कि नई दिल्ली और इस्लामाबाद के बीच में चल रहे इस सैन्य तनाव को खत्म करने के लिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ के आतंकवादी विरोधी तंत्र का उपयोग करना चाहिए। Next is centre to incentivise work from home jobs. सरकार एक योजना पर काम कर रही है जिसके अंतर्गत आईटी सेक्टर में वर्क फ्रॉम होम जॉब्स को बढ़ावा देने के लिए दोनों एम्प्लॉइज और एम्प्लॉयर्स, कर्मचारियों और नियोक्ता को फाइनेंशियल इंसेंटिव्स यानी वित्तीय प्रोत्साहन ऑफर किए जाएंगे। ऐसा करने से आईटी या आईटीएस इंडस्ट्री में खास करके औरतों और डिफरेंटली एबल्ड लोगों के लिए रोजगार के अवसर बढ़ जाएंगे। वर्तमान में ये स्कीम March 31 2022 तक तीन साल के पीरियड के लिए प्रस्तावित की गई है। इसका आउटले होगा 270 करोड़ रुपए और इस पीरियड में ये स्कीम तकरीबन पचास हजार work from home jobs create करेगा। Is pharma sector growth hits four year low in financial year 2018. Indian pharmaceutical industry, भारतीय दवा उद्योग की ग्रोथ 2017-18 में अपने चार साल के सबसे लो स्टेप पे है, सबसे लो चरम पे है, जिसमें 2014-15 के 29.1 प्रतिशत ग्रोथ से सिर्फ 3.3 प्रतिशत ग्रोथ पे 2017-18 में वो पहुंची है। आइए देखिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की पिछले पांच साल की परफॉर्मेंस। साल 2013-14 में फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का एनुअल टर्नओवर था एक लाख अट्ठाईस हजार चौवालीस करोड़ रुपए। साल 2014-15 में यही टर्नओवर बढ़ के एक लाख पैंसठ हजार दो सौ दो करोड़ रुपए हो गया था, यानी 2013-14 से बढ़त हुई थी 29.1 प्रतिशत। 2015-16 में एनुअल टर्नओवर था एक लाख पिचासी हजार तीन सौ अट्ठासी करोड़ रुपए, बढ़त 12.21 प्रतिशत। साल 2016-17 में एनुअल टर्नओवर था दो लाख उन्नीस हजार सात सौ पचपन करोड़ रुपए और बढ़त थी अठारह पॉइंट तिरपन प्रतिशत पिछले साल से। वहीं 2017-18 में एनुअल टर्नओवर था दो लाख छब्बीस हजार चार सौ तेईस करोड़ रुपए और बढ़त थी सिर्फ 3.3 प्रतिशत पिछले साल से। तो हम देख सकते हैं कि 2018 में ये बढ़त बहुत ही कम है। इसी के साथ हमारे आज के The Hindu का विश्लेषण यही समाप्त होता है। The Hindu current affairs के डेली videos हिंदी में देखने के लिए हमारे YouTube channel A aashahyoungias को subscribe करें। बेल का बटन दबाना ना भूलें।